अब यार ये चैप्टर ना दिखने में बहुत ही गजब आसान है, तुम लोगों को लगेगा मुझे समझ में आ गया, समझ में आ गया, बस याद ही तो करना है, ये रोडवेज वाटरवेज इन सब के एग्जाम्पल याद कर लेने हैं। लेकिन यार एग्जाम में ना नंबर आने से रहेंगे, क्योंकि तुम लोग एक एक सीपोर्ट की डेफिनेशन अच्छे से याद करके जाओगे और आ जाएगा क्वेश्चन मैप से। सो यार इस चैप्टर को अगर तुम अच्छे तरीके से पढ़ते हो तो आसानी से तुम्हें काफी सारे नंबर मिल जाएंगे बहुत ही कम समय में। तो इस पूरे video में हम लोग इस पूरे चैप्टर को एकदम अच्छे से निपटाने की कोशिश करेंगे और ऐसे निपटाएंगे कि तुम्हारे टर्म टू में भैया नंबर मिले, भर भर के नंबर लेकर जाओगे अगर बस इस video को शांति से आंख कान खोलकर देख लेते हो तो। तो यार बस और क्या, चाय पानी और दो मिनट की मैगी बनाकर बैठ जाओ और इस video को देखते रहो। सो यार life line of Indian economy ना बहुत ही गजब टाइप का चैप्टर है। इसमें यार हम लोगों को लाइफ लाइन पढ़नी है इंडियन इकोनॉमी की। मतलब ये ऐसी चीज है जो जिसके बिना इकोनॉमी हो ही नहीं सकती है, लाइफ लाइन है, मतलब जिंदा जिसके ऊपर है इकोनॉमी। तो वो क्या है? ट्रांसपोर्टेशन। आगे चल के हम लोग देखेंगे कि आखिर ट्रांसपोर्टेशन हमारे इंडिया में रग रग में कैसे भरा है, उससे हम लोगों को क्या क्या फायदा मिलता है। देखो ये भैया जी ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं। अब ट्रांसपोर्टेशन को अच्छे से पहले समझ लेंगे तभी तो तुम लोग समझ पाओगे कि आखिर ट्रांसपोर्टेशन का मतलब क्या होता है। तो देखो यार सिंपल सी मैं तुम लोगों को डेफिनेशन दे देता हूँ। इस चैप्टर को समझने के लिए ट्रांसपोर्ट की डेफिनेशन एक बार दिमाग में बैठा लो, तुम लोगों को ऑलरेडी पता ही होगी। अब ट्रांसपोर्ट की डेफिनेशन नहीं आता है, लेकिन फॉर एग्जाम्पल आ भी जाए तो यहाँ पर एक जनरल डेफिनेशन याद रखना कि किसी भी सर्विस को, किसी भी गुड्स को, सामान को या फिर किसी भी ह्यूमन बींग्स को पॉइंट ए से पॉइंट बी तक पहुंचाने को ही हम लोग ट्रांसपोर्ट कहते हैं। फिर से बोल देता हूँ, सामान को, गुड्स को या फिर किसी सर्विस को पहुंचाने को ही हम लोग कहते हैं ट्रांसपोर्ट। और यही है हमारे इंडिया की लाइफ लाइन। इसी पर पूरा यार एनसीईआरटी वालों ने चैप्टर बना रखा है। अब इस चैप्टर के अच्छे से हम लोग देख लेते हैं कि आखिर इसमें कौन-कौन से पार्ट्स हैं। सबसे पहले मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, फिर है रेलवेज, रोडवेज एंड वाटरवेज, ये सब फलाना, ये सब हम लोग को पढ़ना है, इनके अच्छे से डेफिनेशन हम लोग को देखनी है, इनके एग्जाम्पल्स देखने हैं। फिर आ जाते हैं कम्युनिकेशन पर। यार ये अलग टाइप की चीज़ है, ये तुम लोग अच्छे से समझ नहीं पा रहे होगे कि कम्युनिकेशन यहाँ पर क्या कर रहा है। आईटी डिपार्टमेंट, व्हाट्सएप, मीडिया, ये सब ट्रांसपोर्ट वाले चैप्टर में क्यों है भैया? तो यार मैसेजेस को भी तो हम लोग एक जगह से दूसरे जगह पर भेजते हैं, तो वो भी तो ट्रांसपोर्ट ही हुआ। तो मैसेजेस के ट्रांसपोर्ट को इसी वजह से यहाँ पर लिख दिया है कम्युनिकेशन। ये भी पॉइंट हम लोग को पढ़ना है। साथ साथ में ट्रेड एंड टूरिज्म भी हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे। तो भैया जी ध्यान से इस video को सुनते रहो। सबसे पहले हम लोग मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट कंप्लीट करते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट।
देखो यार, ट्रांसपोर्टेशन जैसा कि मैंने कहा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये सीधे डिटरमाइन करता है कि आखिर उस कंट्री की डेवलपमेंट कैसी होगी। मान लो तुम्हारे यहाँ पर कोई एकदम बहुत पढ़ लिख कर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बना है, अब उसको अपने ऑफिस तक जाने में ही टुक-चुक टुक-चुक करके गड्ढा वगैरह झेल कर ढाई घंटा लग जा रहा है, तो उसकी तो प्रोडक्टिविटी लेस हो गई ना, वो काम क्या करेगा जब ढाई घंटा वो सफ़र में ही है। ऐसे ही मान लो तुमने बहुत ही पढ़, पढ़ा लिखा कर अच्छे से आईआईटी के इंजीनियर्स बनाए, अब उनको ऑफिस में जाने में ही पाँच छः घंटा लगवा रहे हो तुम, टुक-चुक टुक-चुक करके उन्हें प्रॉब्लम हो रही है। तुमने मान लो कोई नया बिजनेस स्टार्ट किया और तुम्हें अपना प्रोडक्ट का सामान भेजना है जम्मू कश्मीर में और तुम हो अभी मध्य प्रदेश में, अब यहाँ से तुम्हारा सामान भेजने में ही अगर आठ दस दिन लग जाएंगे, बैलगाड़ी की तरह सामान धीरे धीरे जाएगा, तो एक तरीके से बहुत ही स्लो काम होगा। तो ट्रांसपोर्टेशन बेसिकली ये डिसाइड करता है कि किसी भी कंट्री की डेवलपमेंट कैसी होनी है। अगर ट्रांसपोर्टेशन सीमलेसली एफर्टलेसली आराम से हो जाएगी, एकदम मक्खन की तरह गाड़ियाँ चलेंगी, सारे सामान अच्छे से तेज़ी से ट्रांसपोर्ट हो जाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी ट्रांसपोर्टेशन में, तो जो डेवलपमेंट है वो और इन्हेंस होगा, क्योंकि यहाँ पर ह्यूमंस की भी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी और सामानों को क्योंकि हम ट्रांसपोर्ट करते हैं तो उससे हम लोगों को और आसानी होगी, हमारे काम की जो तेज़ी है वो बढ़ जाएगी। सो ट्रांसपोर्टेशन डायरेक्टली अफेक्ट करता है किसी भी कंट्री की डेवलपमेंट की स्पीड को। इसी वजह से यहाँ पर इस चैप्टर का नाम क्या दिया गया है, अरे उधर नहीं इधर देखो अंकल, चैप्टर का नाम क्या है, life line of Indian economy ना, तो लाइफ लाइन है, इसी वजह से ट्रांसपोर्टेशन है। It is not a rebel without a cause, तो ये लाइफ लाइन बिना कॉज के नहीं है। सो ट्रांसपोर्टेशन इतना ही आता है। अब मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट पर आते हैं, ठीक है। मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट में यार हम लोग को सबसे पहले देखना है लैंड ट्रांसपोर्ट, वाटर ट्रांसपोर्ट और एयर ट्रांसपोर्ट। यही तीन मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है मेजर वाले। अब आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन, अगर तुम्हें ऐसे ही टाइप के वीडियोस देखने हैं लाइव क्लासेस के थ्रू, मतलब हम लोग इंटरेक्शन वगैरह भी करते रहें और तुम लोग साथ साथ में अपने डाउट भी पूछ पाओ, तो तुम लोग डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से लाइव क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो, एकदम फ्री हैं, यूट्यूब पर ही होती हैं। डिस्क्रिप्शन में तुम लोग को लेटेस्ट क्लास का लिंक मिल जाएगा। साथ साथ में अनअकैडमी के बारे में तुम लोग को पता ही है, उसमें तुम लोग को कई सारे फीचर्स, टूल्स वगैरह मिल जाते हैं जिससे तुम अपने प्रिपरेशन को फ्री में ही अच्छे लेवल तक पहुंचा सकते हो। इन केस अगर तुम्हें सब्सक्रिप्शन वगैरह की जरूरत पड़ती है तो M S P N code, M S P I A N code से तुम्हें अच्छे खासे डिस्काउंट वगैरह मिल जाता है। अभी के टाइम पर ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है। लेकिन साथ में अगर तुम्हें फ्री में चाहिए, अगर और सब्सक्रिप्शन के साथ साथ में तुम्हें कई गिफ्ट वगैरह भी चाहिए, तो तुम लोग प्रोडिजी नाम का एक टेस्ट है अनअकैडमी पर, उसे भी दे सकते हो। प्रोडिजी में यार बस तुम्हें अच्छे टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, उन्हें देना रहता है और फिर क्या प्राइजेस वगैरह मिल जाते हैं, फ्री में सब्सक्रिप्शन भी मिल जाता है। स्कॉलरशिप में अगर एक से दस रैंक के अंदर आ जाते हो तो हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप तक भी मिल जाती हैं। सो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर चेकआउट कर लो। स्पेशल क्लास का भी लिंक तुम लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फ्री में तुम लोग आकर ज्वाइन कर सकते हो। M S P N code से क्लासेस ओपन हो जाएंगी, एकदम फ्री है, एक भी पैसा नहीं लगेगा ये क्लासेस देखने के लिए। यूट्यूब की क्लासेस देखने के लिए भी कोई पैसा नहीं लगना है, ठीक है। तो नोट कर लो, क्या पता तीन मार्कर के लिए क्वेश्चन ही आ जाए।
लैंड ट्रांसपोर्ट में यार हम लोगों को रोडवेज मिल जाता है। रोडवेज मतलब सड़कें, जो भी सड़कें चलती रहती हैं। रेलवेज, रेलवेज मतलब रेलगाड़ी अपनी। और पाइपलाइंस, पाइपलाइंस नया वर्ड तुम लोगों को लग रहा होगा, तो यार पाइपलाइंस कुछ नहीं है। जब हम लोग पाइप्स के थ्रू, बड़ी बड़ी पाइप्स के थ्रू हम लोग स्टेट्स के बीच में कई सारी फ्लूइड वाली चीज़ें ट्रांसपोर्ट करते हैं तो उसे हम लोग कहते हैं पाइपलाइन ट्रांसपोर्ट। ऐसे ही बड़ी बड़ी कंट्रीज़ में यहाँ पर जो भी गैस वगैरह होते हैं, जो भी क्रूड ऑयल्स वगैरह होते हैं, ये पाइपलाइंस के थ्रू ही शेयर किए जाते हैं। अभी इंडिया में भी कुछ कुछ जगहों पर ये पाइपलाइंस वाली फैसिलिटीज़ आ चुकी हैं, जहाँ से गैस हो गया, क्रूड ऑयल हो गया, और कभी-कभी तो कहीं-कहीं पर फर्टिलाइज़र्स भी गीले करके पहुँचा दिए जाते हैं। इन सब चीज़ों को हम लोग अभी आगे देखते हैं। अभी अपने दिमाग के परिंदों को शांत रखो और एक एक करके जब पढ़ेंगे तो पूरी क्लियरिटी आ जाएगी। सो वाटर ट्रांसपोर्ट में हम लोगों को इनलैंड और ओवरसीज ट्रांसपोर्टेशन पर पढ़ना है। इनलैंड मतलब जो देश के अंदर ही जो हम लोग जो वाटर ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करते हैं वो, और ओवरसीज मतलब सात समुंदर पार, किसी विदेशों में बड़े-बड़े दूरी पर समुंदर पार करके जब हम लोग ट्रांसपोर्ट करते हैं तो उसे कहते हैं ओवरसीज वाटर ट्रांसपोर्ट। कुछ खास ये अभी इंपॉर्टेंट नहीं है, आगे चल के क्लैरिटी आ जाएगी। फिर एयर ट्रांसपोर्ट में दो टाइप के हो जाते हैं, डोमेस्टिक एयरवेज, इंटरनेशनल एयरवेज। जैसा नाम बता रहा है, डोमेस्टिक एयरवेज मतलब वो घर ही में रहेंगे, एक देशी में चलेंगे। इंटरनेशनल एयरवेज मतलब वो विदेशों में भी जाएंगे, वो फ्लाइट्स वगैरह। अब एक एक करके अच्छे से देखते हैं। पहले रोडवेज देखेंगे, फिर रेलवेज देखेंगे, फिर पाइपलाइंस देखेंगे, फिर वाटर ट्रांसपोर्ट और एयर ट्रांसपोर्ट देखेंगे। ओके यार, ये रिवीजन टाइप से मैं तुम लोग को अच्छे से पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ और अच्छे से हम लोग पूरा चैप्टर कंप्लीट करेंगे। ये नहीं कि अगर पहली बार पढ़ रहे हो तो समझ में नहीं आएगा, अच्छे से अगर देखते जाओगे तो पूरा चैप्टर समझ में आने वाला है। रोडवेज पर आते हैं और बहुत ही कम टाइम में हो जाएगा, तो अगर एग्जाम के आखिरी दिन देख रहे हो तो सही वीडियो देख रहे हो, पूरा चैप्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ कंप्लीट हो जाएगा।